हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो आर चैनल यूनिक टुटोरियल आज बात करते हैं चंदीगड पुलिस परसासन की तो उसमें से क्यूशन्स बहुत ज़्यादा बन सकते हैं तो आपके ले इंपोर्टेंट हैं बात करते हैं चंदीगड पुलिस परसासन की चंदिगड़ पुलिस पर सासन तो इसके बारे बात करते हैं सारे क्यूशन पुलिस से रिलेटेड होंगे जो भी तो स्टार्ट करते हैं और एक और बात प्लेलिस्ट में जाएं और वहाँ पर चंदिगड़ पुलिस की चंदिगड़ पुलिस जीके की प्लेलिस्ट है वहाँ करते हैं भी सबसे पहले सबसे पहले चंदिगड़ पुलिस की स्थापना कब हुई थी तो स्थापना हुई थी एक नवंबर 1966 को स्थापना होई थी चंदिगर्ड पुलिस के मुख्याले कहा पर स्थित है मुख्याले स्थित है सेक्टर 9 में सेक्टर 9 में हेड़क्वार्टर है और स्थापना दिवस कब मनाया जाता है 1 नवंबर को मनाया जाता है चंदिगड पुलिस थापना दिवस एक नौंबर को मनाय जाता है और परतिवर्ष बनाय जाता है और वीक मनाय जाता है एक नौंबर से साथ नौंबर तक पुलिस वीक मनाय जाता है इस वीक में इस बार क्या हुआ है इस बार कंड फेर की दो चीज हुई है पुलिस वीक के ट लिए रक्षा एप है महिलाओ की सुरक्षा के लिए एक दूसरी है important very important senior citizen app senior citizen app है ये लोंच की है 3 नौंबर को चंदिगर्ड पुलिस ने तो ये दो चीज़े आप धान में रखना मैं एक बार स्कॉल कर देता हूं इसको रक्षा एप लॉंच की है महिलाओ की सुरक्षा के लिए और senior citizen app लॉंच की है 3 नौंबर को चंदिगर्ड पुलिस ने दोनों एप लॉंच की है रक्षा एप और senior citizen आप इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो अभी फिलहाल नौवा पुलिस वीक बनाया गया है दोजार अठारा में नौवा पुलिस वीक इसके बाद स्थापना के टाइम पे सबसे उच्पद कौन सा था स्थापना के टाइम पे सबसे उच्पद था SSP का SSP सबसे उच्पद था senior superintendent of police और सबसे पहले जो SSP थे 1966 में वो थे वीके कालिया वीके कालिया SSP थे पहले SSP थे उसके बाद IGP बनाया गया था 1981 में महा निरिक्षक IGP ये बनाया 1981 में सबसे उच्पद बना दिया गया ये सरवोच्पद बनाया गया 1981 में और सबसे पहले जो IGP थे वो थे BN महरा बी एन महरा सबसे पहले थे ये फर्स्ट थे IGP IGP सोरी इसके बाद जो अभी वर्तमान में है उनके बारे मैं डिस्कस कर चुका हूँ और चंदिगर्ड पुलिस के परभूख होते हैं अभी IGP इसके बाद है चंदिगर्ड जो पुलिस परसासन है वो किसके अंतरगत आती है किसके अधीन होती है तो वो होती है ग्रैस्ट्यू के होम सेकेटरी के अधीन होती है और जो SSP है वो किस केडर से आते हैं तो SSP आते हैं पंजाब केडर से SSP Punjab के डर्स आते हैं और अभी फिलाल SSP कोई नहीं है जो वरतमान में जो भी हैं वो मैं बता चुका हूँ पहले से ही बता चुका हूँ और SP आते हैं जो ट्राफिक SP आते हैं वो हरियाना के डर्स आते हैं इसके बाद IGP के बाद DIG दूसरा सरवच्चे पद होता है इनके लिस्ट मैं और डिस्कस कर चुका हूँ तो इनके बारे में आप पहले वाले वीडियो आप देख सकते हैं एक बार महिला एक महिला थाना है तेरा पुलिस चोकी हैं पहला महिला थाना एक थाना है वो है सेक्टर 17 में इसके बाद नंबर पुलिस हेलप लाइन नंबर सो है महिला हेलप लाइन नंबर है एकजार एक्यार में वरिष्ट नागरिक हेलप लाइन नंबर एकजार नब है और चंदिगड़ पुलिस का ट्राफिक पुलिस साहिता नंबर है वो है एकजार तेहतर तो इसमें कन्फिज मत हो ना कभी बाद में कमेंट करो कि सो नहीं है एकजार तेहतर है तो एकजार तेहतर है चंदिगड़ पुलिस का ट्राफिक पुलिस साहिता नंबर चंदिगड़ पुलिस का कंट्रोल रूम है और पुलिस लाइन पुलिस लाइन है सेक्टर चब्विस में सेक्टर चब्विस में है पुलिस लाइन एक आई क्लिक मसीन लगाई गई है सिकाय थे तो लगाई गई है वह सेक्टर बाइस में आई कलिक मसीन लगाई गई है सेक्टर 22 में अब बात करते हैं कि किसकी वर्दी पर क्या स्टार लगा होता है क्या लगा होता है वो सभी के लिए इंपोर्टेंट है तो बात करते हैं सबसे पहले डीजीपी की तो डीजीपी यहां से स्टार्ट करते हैं सबसे पहले डीजीपी I think एक कमेंट आया था मोटे अक्सरों में लिखने का बारिक में लिखा हुआ था तो इस तरह की वीडियो है इसमें आपको कलियर दिखाई दिया जाएगा तो डीजीपी की कार में कितने स्टार्ट लगे होते हैं परती मेनी कार में तो डीजीपी की कार में तीन स्टार लगे होते हैं और आईजीपी की कार में दो स्टार लगे होते हैं इसके बाद है डीजीपी की कंदे पर क्या लगता है मतलब वर्दी पर क्या लगा होता है तो डीजीपी की वर्दी पर लगा होता है असोक शतम है ऐसोक स्थम और इसके साथ कैची बहुत मेरे पास इमेज वियलबल नहीं है तो मैं आपको इमेज से समझाता अब देख ले ना अशोक स्थम लगा होता है और कैची निशान लगा होता है इस तरह की कैची इसके बाद जो डीजीपी से दूसरा जो पद है वो है ए डीजीपी और कैची, स्टार और कैची लगा होता है, ADGP के, फिर लगा होता है IGP, IGP पे भी स्टार और कैची लगी होती है, इसके बाद है DIG, असोक स्टम लगा होता है, असोक स्टम और इसके साथ तीन स्टार लगे होते हैं, DIG में, तीन स्टार, इसके बाद, DIG के बाद SSP, SSP पे, Senior Superintendent of Police, तो उस पे लगा होता है, SSP पे लगा होता है, असोक स्टम, इसके साथ दो स्टार, स्टार और स्टार, SSP के बाद SP, SP, SP पे लगे होते हैं, असोक स्टम और सिंगल स्टार, इसके बाद DSP, SP के बाद DSP, DSP पे लगा होते हैं, तीन स्टार लगे होते हैं, और एक निली कलर की फित्ती लगे होते हैं, तीन स्टार लगे होते हैं डी एस्पी के बाद इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर पे लगे होते हैं तीन स्टार और फिती नहीं होती है तीन स्टार के बाद फिर एस्पी सब इंस्पेक्टर एसाई एसाई सोरी सब इंस्पेक्टर SI SI पे लगे होते हैं दो स्टार और ASI पे एक स्टार तो इस तरह से ये लगा होता है जो इंस्पेक्टर का पद है वो ASI से स्टार्ट होता है ASI पे एक स्टार मैं बढ़ते करब में बता देता हूं ASI पे एक स्टार फिर SI पे दो स्टार फिर Inspektor पे तीन स्टार फिर DSP पे तीन स्टार और नेली पत्ती फिर S P P P P P E S O Q S T A S P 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 स्टार यह सब कुछ लगा होता है तो कर चेंख लगा होता है तो यह कार के लिए थे तीन स्टार लगे होते हैं डी जी पी पर और इसके बाद है इंडियन इडियो बाटैलियन इंडियन इडियो बाटैलियन है चंदिगड प्लिस में उसकी स्थापना कर वोई थी किए 2009 में हुई थी उसकी स्थापना यह बात आप में थी तो श्यांती कुमार जैन तो स्यांती कुमार जैन था उस में तो अब है नेक्स्ट जो कुसंच नेक्स्ट है वो है इंडियन रिजरो बटालियन कहां मनाया गया है तो सारंगपूर में मनाया गया है IRB इंडियन रिजरो बटालियन कहां मनाया गया है सारंगपूर में और चंदिगड की जेल है जेल कहां पर है बुडेल में चंदिगड की जेल बुडेल में है चंदिगड के जो पुलिस सहीद दीवस कब बनाती है 21 अक्टूबर को बनाती है 21 अक्टूबर को और आपको ध्यान में रखना है 21 अक्टूबर को राष्टे पुलिस दीवस बनाया जाता है राष्टे पुलिस दिवर्स नैशनल पुलिस डे 21 अक्टूबर को बनाया जाता है और सराब पिकर गाड़ी चलाने में कितने की जेल हो सकती है तो छे माँ की जेल हो सकती है सराब पिकर गाड़ी चलाने में अब मैं एक बात करता हूँ कुछ योजना हो की तो एक योजना है हमारी बेटी योजना हमारी बेटी योजना इसके तहट 40,000 रुपए दिये जाते हैं दूसरी योजना है सस्ते बोजन से समंधिती योजना सस्ते बोजन से समंधिती योजना है हरियाना और पंजाब में मनाई गई है उस योजना का नाम है अनपूर्णा अक्षपात्र ये योजना है इसके बाद तीसरी योजना है आसा किरन योजना ये योजना है ये योजना है ये इरलेटिड है दिव्यांगो से तो आपको ये बाते ध्यान में रखनी है तो केवल 13 मिनट 14 मिनट की वीडियो है आप असा करता हूँ आपको ये वीडियो पिछली सारी वीडियो की तरह अच्छी लगी होगी और ज्यादा ज्यादा लाइक करें सेयर करें और कमेंट करें देखिए आपका जरासा एक शेयर किसी दूसरे भाई की भी मदद कर सकता है तो आप ज्यादा ज्यादा जो वाटसप ग्रूप से हैं आपके एज्योकेसनल ग्रूप से हैं उनमें सेयर केजें कहीं प्रोब्लम है तो कमेंट केजिए और अगर आपको वीडियो अच्छी कर दीजे लाइक कर दीजे और चेप दो रगड़ दो भाई ज्यादा कुछ नहीं है इस पार आपका टेस्ट के लिए होगा गारेंटी के साथ मतलब मैं विस करता हूं अब देखते जाए वीडियो और जल्दी से जल्दी लगे भाई चंदी गड़के जो आनो तो